जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, हर रोज की तरह आज मैं फिर हाजिर हूँ और आपके मन में विराजते ईश्वर को मेरा सादर प्रणाम। मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि आपके घर में सुख समृद्धि आए और खुशी आए और आपके ऊपर भैरव बाबा की कृपा बनी रहे, आपके परिवार पर भी भैरव बाबा की कृपा बनी रहे। हर रोज की तरह आज फिर राशिफल लेकर आया हूँ। 13 सितंबर 2022 मेष राशि से मीन राशि के विषय में बात करेंगे और वीडियो के लास्ट में आपको ये बताऊंगा आज जिनका जन्मदिन है, जिनकी एनिवर्सरी है, क्या उपाय करना चाहिए। तो सबसे पहले आज का पंचांग जान लेते हैं और यदि आप अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं और 15 तारीख को आप मुझसे चंडीगढ़ मिलना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। तो मेरे प्रिय दर्शकों, अब शुरुआत करते हैं आज के पंचांग की। मंगलवार 13 सितंबर 2022, मास अश्वनी, नक्षत्र रेवती और सूर्योदय छः बजकर चार मिनट, सूर्यास्त छः बजकर उनतीस मिनट, चंद्र राशि मीन राशि है और राहु काल जिसमें कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता, इसलिए राहु काल से आपको जरूर बचना चाहिए। राहु काल तीन बजकर तैंतीस मिनट से चार बजकर छप्पन मिनट शाम को, तिथि तृतीया है। तो अब शुरुआत करने जा रहे हैं मेष राशि वालों की। देखिए, मेष राशि वाले कोई भी व्यक्ति आपके अधिक करीब आने की कोशिश कर सकता है, जिसके कारण आपके मन में व्यक्ति के प्रति शंका निर्माण हो सकती है। फिलहाल आपको महत्वपूर्ण बातों से संबंधित अधिक जागरूकता दिखने की जरूरत होगी। आपके स्वभाव का गैर फायदा उठाकर कोई आपका नुकसान कराने की भी जो है कोशिश कर रहा है और पूरी कोशिश बन भी रही है, इसलिए आपको थोड़ा सा बचना होगा। आज आपका शुभ रंग पीला है और शुभ अंक आपका 2 है। आज आप क्या करें, आज जब भी आप कोई जरूरी काम से बाहर जाए तो ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आप घर से बाहर जाए तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। वृषभ राशि वाले अधिक काम के कारण आपको थकान महसूस हो सकती है। आपके ऊपर बढ़ता हुआ जिम्मेदारी का बोझ भी आपको मानसिक स्वरूप से थोड़ा कमजोर कराएगा, लेकिन आप अपनी कार्य क्षमता को बढ़ाने की कोशिश करके आगे बढ़ेंगे। पारिवारिक जीवन और काम से संबंधित बातों में संतुलन बनाकर आप व्यक्तिगत प्रगति की ओर भी ध्यान दे पाएंगे। आज आपका शुभ रंग लाल है, शुभ अंक आपका 4 है। आज आप क्या करें, आज गाय को हरा चारा जरूर खिलाएं। मिथुन राशि वाले आपके ऊपर बने हुए कर्ज के कारण आपको बेचैनी और अस्वस्थता महसूस होगी। फिलहाल आर्थिक परिस्थिति सुधारने के लिए वक्त थोड़ा सा आपको लगेगा और आपके प्रयत्न को तुरंत यश प्राप्त न होने के कारण भी आपको थोड़ी सी उदासीनता महसूस हो सकती है। फिलहाल छोटे कामों को पूरा करने की कोशिश आपको करनी होगी, फिर ही आपको आगे बढ़ना होगा। शुभ रंग हरा है, शुभ अंक आपका 9 है।
आज आप क्या करें, आज आप सूर्य को जल जरूर दें और आदित्य हृदय स्त्रोत्रम का पाठ भी जरूर करें। कर्क राशि वाले मानसिक तनाव और नाराजगी अधिक हावी होने की वजह से आपको हर एक बात से संबंधित बोझ महसूस होगा, जिसे किसी के साथ आप शेयर भी नहीं कर पाएंगे, न ही खुद होकर इन बातों का हल ढूंढ पाएंगे। मित्रों के द्वारा मिल रहे अनुभव के कारण भी थोड़ी सी नाराजगी महसूस होगी। शुभ रंग संतरी है, शुभ अंक आपका एक है। आज आप क्या करें, आज आप बंदरों को गुड़ और चने जरूर खिलाएं। सिंह राशि वाले परिवार के व्यक्ति द्वारा बोले गए झूठ को आप आसानी से पकड़ पाएंगे। जिस फल की प्राप्ति के लिए आप मेहनत ले रहे हैं उसे पाना संभव होगा, लेकिन लोगों का साथ आपकी अपेक्षा के अनुसार नहीं मिलेगा और काम के साथ अन्य बातों की भी जिम्मेदारी आपके ऊपर ही आने के कारण आपको हर एक बात में जागरूकता दिखाने की जरूरत होगी। शुभ रंग नीला है, शुभ अंक आपका पाँच है। आज आप क्या करें, आज आप अपने घर के बच्चों को कुछ ना कुछ गिफ्ट लाके जरूर दे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कन्या राशि वाले जिस प्रकार से मेहनत आप ले रहे हैं उसी प्रकार से फल भी आपको प्राप्त होने वाला है। आध्यात्मिक बातों से संबंधित ज्ञान प्राप्त करने की आपकी इच्छा जल्द ही पूरी होगी। बड़ा आर्थिक लाभ प्राप्त होने के कारण पैसों से संबंधित जिस निर्णय को आप काफी दिनों से टाल रहे थे वह निर्णय लेना आपके लिए संभव होगा। शुभ रंग गुलाबी है, शुभ अंक आपका आठ है। आज आप क्या करें, छोटी कन्याओं को कुछ ना कुछ दान जरूर दें। तुला राशि वाले आपके ऊपर बना हुआ मानसिक तनाव कम होता हुआ नजर आ रहा है। योग्य लोगों के साथ जुड़े रहने के कारण आपके व्यक्तित्व को भी निखारने का मौका आपको प्राप्त जरूर होगा। आर्थिक आवक बढ़ाने का योग्य अवसर आपको प्राप्त हो रहा है। इसे पूरे प्रयत्नों के साथ अपनाने की कोशिश करें। शुभ रंग संतरी है और शुभ अंक आपका चार है। आज क्या करें, चींटियों को आटा जरूर डालें। वृश्चिक राशि वाले जिन बातों में आपको कठिनाइयां महसूस हो रही है उन बातों को सुलझाने के लिए योग्य मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा, लेकिन यही मार्गदर्शन अन्य बातों के लिए उचित मार्गदर्शन दे पाए यह जरूरी नहीं है। इसलिए जरूरत से अधिक किसी भी व्यक्ति पर विश्वास न रखें, न ही व्यक्तिगत समस्याओं की अधिक जानकारी इस व्यक्ति को दें। शुभ रंग हरा है, शुभ अंक आपका तीन है। आज आप क्या करें, आज आप अपने माता पिता के पैर छूकर ही घर से बाहर जाएं। धनु राशि वाले आपकी इच्छा शक्ति बढ़ने के कारण आप जीवन में क्या बदलाव लाने हैं इस बात पर ध्यान देंगे, जिसके कारण कुछ व्यक्ति आपके प्रति नाराजगी दर्शा सकते हैं, लेकिन आप अपने लक्ष्य को लेकर अधिक गंभीर बन रहे हैं। आर्थिक परिस्थिति ठीक ठाक रहेगी। शुभ रंग सफेद है, शुभ अंक आपका एक है। आज मछलियों को आटा जरूर डालें, आपके लिए अच्छा रहेगा। मकर राशि वाले आपसे जितना हो सके उतनी मदद आप आसपास के लोगों की करने की कोशिश जरूर करें, जिसके कारण लोगों का आपके प्रति आत्मीयता और आदर दोनों उत्पन्न होगा। किसी कार्य को बड़े पैमाने पर करने की आपकी कोशिश सफल पूरी हो सकती है और इस कार्य को आगे बढ़ाने के लिए लोग भी आपका साथ दे पाएंगे। शुभ रंग हरा है, शुभ अंक आपका चार है। आज क्या करें आप? आज ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। कुंभ राशि वाले अपनी इच्छा शक्ति और विश्वास के जरिए ही आप हाथ में लिए हुए काम को अंजाम तक पहुंचा पाएंगे। आपके विश्वास में उतार चढ़ाव आपको महसूस होगा, लेकिन आप अपने प्रियतम में सतर्कता बनाकर रखेंगे। फिलहाल आपके अंदर अकेलेपन की भावनाएं उत्पन्न हो सकती है, लेकिन दिल और दिमाग में संतुलन बनाए रखकर आप ध्यान को भटकाने की कोशिश नहीं होने देंगे। शुभ रंग आपका पीला है, शुभ अंक आपका चार है। आज आप क्या करें? आज आप अपने बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेकर ही घर से बाहर जाएं। मीन राशि वाले किसी व्यक्ति का आप पर अधिक प्रभाव होने की वजह से उनके द्वारा बोली गई बातों को ही आप सच्चाई मानकर खुद को कमजोर समझ सकते हैं। कुछ बातों में इस व्यक्ति द्वारा आपको उचित मार्गदर्शन प्राप्त हो रहा है, लेकिन इसी व्यक्ति के कारण आपका ही काफ़ी सारी बातों में भटक भी आप रहे हैं। इस बात का भी आप ध्यान रखें। शुभ रंग नीला है, शुभ अंक आपका छह है। आज आप क्या उपाय करें? आज मछली को आटा खिलाएं और पक्षियों को हरी मूंग की दाल भिगोकर जरूर खिलाएं, आपके लिए अच्छा रहेगा। मेरे प्रिय दर्शकों, आज जिनका जन्मदिन है, जिनकी एनिवर्सरी है, क्या उपाय करना चाहिए? दिन मंगलवार है तो आप हनुमान चालीसा का पाठ करें और बूंदी का भोग आप जरूर लगाएं और बंदरों को गुड़ चने जरूर खिलाएं। मेरे प्रिय दर्शकों, हर वीडियो में आपके लिए विशेष उपाय लेकर आता हूं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और श्राद्धों के बारे में, पितृपक्ष के बारे में मैंने बहुत कुछ बताया है अपनी वीडियो में, तो इसलिए आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो मेरे प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। ज़्यादा वक्त न लेते हुए जय भैरव बाबा की, जय माँ भारती।